Muse for City में आपका स्वागत है आईए ले चलते हैं देश दुनिया की ख़बरों की बच्चों के बौधिक विकास पर कारिकर रही संस्था Genius Brain Awakens अगार्मी Private Limited के संस्था पर Dr. Kumar K. ने बच्चों की बौधिकता की समस्या पर चर्जा करके बताया कि जिस तरह से आजकर बच्चों की जीवन सहली बदली है कई तरह के उन पर दवाव हैं ऐसे में बौधिक विकास की उन्हें एक खास जरूत है Dr. Kumar, Principal Genius Brain Kids International School Congratulations Sir Please continue applauding for Mr. Christian Kumar Dr. Kumar K. जाथ Dr. Kumar K. मेरे लाइफ मेरे लाइफ में बहुत एक बहुत एक ग्रेट परसन मिले और शेकेंड आज पहली बारे कैसे डॉक्टर देखें हैं जो रिली मेरे लाइफ आप ब्रेन डेवलेपमेंट पे काम करते हैं Students के लिए कितना must है, कितना society के लिए इसके बारे में क्या awareness है कि brain को develop कैसे किया जाएफ लोग तो कहते हैं कि brain जो है वो ही है इसका क्या करना है फिक है जो वो कहते हैं इसलिए वो कहते हैं कि हमारा बहुत कम वो जो powerful brain है वो बहुत कम चल रहा है इसका हर बच्चे को जरूरत है जितना बच्चों के उपर burden आ रहा है आज वो जो है बच्चों पे उतना ही ज्यादा उस burden को हम reduce कर सकते हैं जितनी भी आप बच्चों की प्रेसानी देखते हैं बच्चे उदर गुस्सा बढ़ रहा है बच्चे concentration नहीं कर पा रहे बच्चे ठीक और गल्द को नहीं जानते ये सारी चीजे right brain develop करने से दूर की जा सकती है जिन लोगों का एक या दो परसेंट right brain चला है वो महन बने हैं जैसे आपके महत्मागांदी जी डॉक्टर एपी जब्दूलक्लाम जी स्वामी विवेकानन जी सचिंत अनुगर आमिता बच्चल ये वो लोग हैं जिनोंने around 1% विवेकानन जी की जो study है 1.2% अलबर्ट एस्टिन जो वर्ल्ड के top scientist है उन्होंने 4.3 जो ये brain development के आप बात करते हैं किस age तक किया जा सकता है और इसको develop करने के लिए क्या कुछ awareness अभी देनी जरूरी है parents में ये मा के पेट से सुरू हो जाता है और 15-16 साल maximum 18 साल तक किया जा सकता है जितने जल्दी करेंगे उतने ही ज्यादा developments होंगे इसको करने के लिए बहुत कुछ अभी जरूरत है पिछले 14 साल से मैं लगया हूँ अभी लगबक 3 लाग बच्चे ही हम कर पाए है हम इसको जो है आज हमारा स्कूल को हम रोटी समझते है tuition को हम सबजी और development को हम सलाद हम इन दोनों चीजों पर ध्यान देते तीसरी पर ध्यान नहीं देते जबकि जापान जैसे देश सबसे पहले इसको करते ये हर बच्चे की जरूरत है अगर आप हर बच्चे को डवलब कर दो मेरे पास वो बच्चे हैं जो पाचपाच क्लासी एक साल में पूरा कर रहे है मेरे पास वो बच्चे हैं जो सेल्फ स्टडी करके तो उसका कोई एक्जामिन करने का भी आपका पेरामीटर है? झाल रहा है?